Hello friends, web technical tips में आपका स्वागत है। मैं आपका होस्ट एंड दोस्त वीरेंद्र जायसवाल। आज के इस वीडियो में हम लोग Amazon affiliate marketing के ऊपर बात करने वाले हैं। जैसा कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि Amazon affiliate website कैसे बनाई जाती है, पूरा डिटेल में मैंने आपको उस वीडियो में बताया था। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि अपनी Amazon affiliate website के ऊपर, Amazon affiliate products के ऊपर किस तरीके से हम प्रमोशन कर सकते हैं, किस तरीके से हम Traffic ला सकते हैं ताकि हम अपनी अमेजन की Affiliate Sales को बढ़ा सकें और एक online earning को कर सकें। ये सब कुछ हम डिटेल में इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप लोग ये सब कुछ जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर last तक पूरा देख लेना। और अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो इस चैनल को Subscribe जरूर कर लेना ताकि इसी तरह की वीडियो आप लोगों तक बहुत आसानी से पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। सो चलते हैं वीडियो को, अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर हम प्रमोशन की बात कर रहे हैं तो प्रमोशन करने के भी दो तरीके होते हैं। एक तरीका तो होता है पेड प्रमोशन, जिसमें कि आप गूगल पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे या फिर ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स होती हैं जहाँ पे आप एड रन करते हैं, जहाँ पे आप थोड़े पैसे इन्वेस्ट करते हैं और उसके बदले में आपकी वेबसाइट पे Traffic आता है। और एक तरीका होता है फ्री प्रमोशन का, जैसे कि आप एसईओ की बात करें, ऑन पेज एसईओ की बात करें, बैकलिंक्स की बात करें, मतलब किसी भी तरह करके आप बिना पैसे दिए किसी को भी अपने आप एसईओ करके अपने आर्टिकल को रैंक कराते हैं और उसके बदले आप सेल्स को बढ़ाते हैं। अब अगर हम यहाँ पे पेड प्रमोशन की बात करें तो पेड प्रमोशन करने से पहले भी आपको काफ़ी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। फॉर एग्जांपल, कोई एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसकी आपको कमीशन कुछ ज़्यादा नहीं मिल रही, नॉर्मल से कमीशन मिलती है, मगर उसकी ऐड चलाने पे आपको उससे ज़्यादा का खर्चा करना पड़ रहा है, तो उस तरह की ऐड चलाने का कोई फ़ायदा नहीं है जिसमें कि आपको अर्निंग कम हो और आपके जो खर्चे हैं वो ज़्यादा बढ़ जाएँ। तो ये सब चीज़ें भी आपको बहुत ध्यान रखनी पड़ती हैं अगर आप पेड प्रमोशन की तरफ जा रहे हैं। आपको पेड प्रमोशन का लिए तभी करना चाहिए, उसी प्रोडक्ट का करना चाहिए जिसमें आपको एक अच्छी खासी एफिलिएट कमीशन मिलती हो, जिसमें कि आपके सीपीसी जो कि आपकी कॉस्ट पर क्लिक होती है ऐड की, वो कम हो अकॉर्डिंग टू आपकी अर्निंग, अकॉर्डिंग टू आपकी एफिलिएट कमीशन। सो फ्रेंड्स, जब भी आपको यहाँ पेड प्रमोशन करना है इन चीज़ों का ध्यान रखना है। अगर यहाँ पे हम उसके ऑल्टरनेट फ्री प्रमोशन की बात करते हैं, ऑर्गेनिक तरीके से Traffic लाने की बात करते हैं, इस वीडियो में हम वो कवर करेंगे कि ऑर्गेनिक वे में अगर आप Traffic लाना चाहते हो तो वो कैसे ला सकते हो। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको अपनी स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। ये मेरी वो वेबसाइट थी जो मैंने लास्ट ट्यूटोरियल में आपको बताई थी किस तरीके से आप इस तरह की वेबसाइट को बना सकते हैं। ये सब मैंने लास्ट वीडियो में कवर कर चुका हूँ। यहीं पे हमारा एक प्रोडक्ट है सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन। ये प्रोडक्ट मैंने लास्ट टाइम एंट्री की थी और मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ दिखा देना चाहता हूँ, जैसे कि आ, ये हमारा अमेजन बेस्ट सेलर का पेज है स्मार्टफोन कैटेगरी में।
इसी तरीके से मैं स्मार्टफोन कैटेगरी में आपको बता रहा हूँ, इसी तरीके से आप किसी भी नीच पे किसी भी कैटेगरी पे काम कर रहे हो, अमेजन का हर कैटेगरी के अकॉर्डिंग बेस्ट सेलर का अपना एक पेज है।
तो अमेज़न
किसी भी नीच पे आप काम करते हैं तो वो आपको बताता है कि उनके इस कैटेगरी में बेस्ट सेलर प्रोडक्ट्स कौन से हैं। तो आप इस चीज़ से आइडिया लगा सकते हो मार्केट में किस तरह के प्रोडक्ट बिक रहे हैं, किस तरह के लोग चीज़ें पसंद करते हैं। आपको भी उस तरह की चीज़ों के ऊपर काम करना चाहिए, उनको रैंक कराना चाहिए ताकि आपके भी सेल के चांसेस बढ़ें। क्योंकि जहाँ पे आप ऑनलाइन सेलिंग की बात करते हैं वहाँ पर रिव्यू मैटर करता है। आप यहाँ पे देख रहे हैं चौदह हज़ार रुपये का ये फ़ोन है, सैमसंग ब्रांड का फ़ोन है, चार जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज के साथ दे रहा है। अप्रॉक्स तेरह हज़ार के आसपास इसमें रेटिंग भी दी गई है। तो ये सब चीज़ें बड़ी मैटर करती हैं जब कोई ऑनलाइन कुछ परचेज़ करने जाता है। तो मैं इसी प्रोडक्ट की अगर बात करूँ, यहाँ पे यहाँ पे मैंने इसका डिटेल पेज खोला हुआ है एक तो, और इसी को मैंने गूगल पे भी सर्च किया हुआ है, सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन। अब हर कोई इस प्रोडक्ट के बारे में नहीं जानता होगा, इस बात को आप ज़रा समझना मैं क्या कहना चाहता हूँ। यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन को हर पर्सन नहीं जानता। अगर किसी को एक स्मार्टफोन बाय करना है तो उसकी मोस्टली माइंड में क्या चल रहा होगा कि वो एक बजट के अंदर फ़ोन को सर्च कर रहा है।
तो उसकी मोर
वो कभी ये नहीं लिखेगा कि मुझे सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन लेना है। अगर कोई बहुत ज़्यादा शौकीन होगा तो ही उसको पता होगा कि ये फ़ोन मार्केट में एक नया लॉन्च हुआ है, इसमें कुछ ऐसे स्पेसिफिकेशन है, तो उसको थोड़ा रीड करते हैं। मगर हर एक जनरल पर्सन की बात करें तो वो ये सर्च करेगा कि मुझे इस रेंज के अंदर मुझे इतना फ़ोन चाहिए, मेरे रेंज दस हज़ार रुपये है, पंद्रह हज़ार है, बीस हज़ार है, तो वो उसके अकॉर्डिंग ही सर्च करेगा। तो हम यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन को लेके ही चलते हैं कि मैं इसके बारे में कुछ करना चाहूँ तो मुझे क्या करना होगा। सबसे पहले मैं गूगल पे आऊँगा, यहाँ पे अपना कीवर्ड डालूंगा, मैंने डाल दिया, और यहाँ पे मैं कुछ वेबसाइट्स को ओपन करूँगा जो इस कीवर्ड पर रैंक कर रहे हैं। उन वेबसाइट्स को हम ओपन नहीं करेंगे जो सेल कर रहे हैं, हम खाली उन वेबसाइट्स को ओपन करेंगे जो इस प्रोडक्ट पे, इस कीवर्ड के ऊपर काम कर रहे हैं, जो इसका रिव्यू दे रहे हैं, जो स्पेसिफिकेशन बता रहे हैं या फिर डिटेल में काम कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे कुछ वेबसाइट्स वो ओपन कर रखी हैं और मैं थोड़ा सा ही फुट नीचे आऊँगा फुटर पे, तो यहाँ पे जो रिलेटेड सर्चेज होती हैं, ये हमारे रिलेटेड सर्चेज होती हैं, इससे भी हमारे को काफ़ी आइडिया मिलता है कि अगर कोई इस कीवर्ड को सर्च करता है तो इससे रिलेटेड कौन से सर्चेस और होते हैं गूगल के ऊपर, क्योंकि गूगल ही हमारा मेन ट्रैफिक सर्च सोर्स रहेगा, सर्च इंजन हमारा मेन गूगल ही रहेगा, तो उसी के बारे में हम यहाँ पे सोच के चल रहे हैं कि सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन के ऊपर अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे पहला रिलेटेड सर्च क्या आ रहा है, Samsung Galaxy M twenty one versus M thirty one. तो यहाँ पे अगर एम ट्वेंटी वन के ऊपर मैं बात करता हूँ, एम ट्वेंटी वन के ऊपर तो मैं डिटेल में लिखूंगा ही, M twenty one versus M thirty one मैं दो प्रोडक्ट का एक ही आर्टिकल में रिव्यू करके भी दिखाऊंगा, दोनों का कंपैरिजन करके भी दिखाऊंगा और दोनों का बाय लिंक शेयर करूंगा, ताकि अगर किसी को कोई भी मॉडल समझ आता है तो उन दोनों में से कोई मॉडल कोई बाय करना चाहे तो कर सके। तो यहाँ पे मेरे सेल के चांसेस बढ़ जाते हैं। एक काम मैं और करूँगा, मेरा फ़ोन जैसे कि ये फिफ्टीन थाउज़ेंड की रेंज के अंदर है, तो मैं यहाँ पे एक कीवर्ड और है उसको टारगेट करूँगा, best smartphones under fifteen thousand rupees. मैं एक एक आर्टिकल इसके ऊपर लिखूंगा, एक article Samsung Galaxy M twenty one के ऊपर लिखूंगा, एक आर्टिकल लिखूंगा Samsung Galaxy M twenty one versus M thirty one. ये एक प्रोडक्ट के मेरे तीन आर्टिकल हो गए। तो मेरे को वेरिएशंस मिल गए काम करने के लिए, एक ही टॉपिक के ऊपर मेरे पास काम करने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें आ जाएंगी। तो मेरा घुमा फिरा के बात क्या रहेगी, तीनों पेज आपस में लिंक रहेंगे, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। इस तरीके से आप इंटरनल लिंक करके, ऑन पेज ढंग से एसईओ करके, अच्छे से आर्टिकल लिख के, अच्छे से रिव्यू करके अपनी वेबसाइट की जो आपकी परफॉर्मेंस है, आपकी वेबसाइट की क्वालिटी को इंप्रूव करते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ M Samsung Galaxy M twenty one मैंने कीवर्ड डाला, ये कुछ वेबसाइट्स हैं जो कि बहुत पॉपुलर हैं, बहुत फेमस है, जिनका डी ए बी है बहुत अच्छा है, ये रैंक कर रही हैं। अगर इनकी बात मैं यहाँ पे करूँ तो उन्होंने क्या दिखा रखा है, सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन की पूरी डिटेल बता रखी है, उसका review, price, video, variant, specs, comparison, user review और न्यूज़, उसके बारे में खाली डिटेल में बता रखा है, जो कि डिटेल आपको सैमसंग की यहाँ पे भी मिल जाती है, जो हमारा अमेजन पे जहाँ पे ये सेल हो रहा है यहाँ पे भी इसकी पूरी डिटेल आपको मिल जाती है। तो वही चीज़ इन्होंने भी शो कर रखी है। अगर कोई एक प्रोडक्ट लॉन्च हुआ है, किसी कंपनी ने एक प्रोडक्ट को बना रखा है, तो मेन तो सारे फीचर्स उन्होंने ही डाले हैं। अब उसको जितनी भी वेबसाइट्स हैं अपने अपने तरीके से शो कर रही हैं, बस स्पेसिफिकेशन वही रहेंगी। उसमें अगर कोई चीज़ है, डिस्प्ले है, प्रोसेसर है, उसका rear camera, front camera, RAM, storage, battery capacity, वो तो अगर एक मॉडल की बन चुकी है वो तो वही रहेगी ना, वो थोड़ा चेंज होगी। तो हमारा कंटेंट ऑलमोस्ट सेम रहता है अगर हम किसी प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं या फिर डिटेल में बताते हैं, बस प्रेजेंट करने का तरीका अलग अलग होता है। अब मैंने यहाँ पांच वेबसाइट खोल रही है, सब ने सेम फॉर्मेट पे काम कर रखा है, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट की डिटेल, उसकी की स्पेसिफिकेशन, इमेज हो गई, वीडियो हो गई, यही सब कुछ उन्होंने शो कर रखा है। इसके अलावा किसी भी आर्टिकल में मैंने देखा कुछ भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा नहीं है। जितनी भी मैंने वेबसाइट खोली सबने यही अपना शो कर रखा है। अगर मैं एक डिटेल पेज की यहाँ पे बात करूँ तो हमको भी सेम इसी तरीके से काम करना है एक डिटेल पेज पे अगर मैं बात करूँ तो। तो जैसे मैंने यहाँ पे सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन किया था, डिटेल पेज सबका ऑलमोस्ट सबका सेम है। अगर मुझे अपने आर्टिकल को रैंक कराना है तो मुझे क्या करना होगा, मुझे भी एक, एक ऐसा डिटेल पेज बनाना होगा, एक प्रोडक्ट का रिव्यू पेज बनाना होगा जो कि डिटेल में रहेगा कुछ इस तरीके से। तो मेरा एक तो रिव्यू पेज बनेगा, एक मेरा बनेगा कंपैरिजन पेज जो कि M twenty one versus M thirty one, एक कंपैरिजन पेज बनेगा जहां पे मैं दोनों प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में बताऊंगा, आपस में कंपेयर करूंगा। एक प्रोडक्ट मेरा बनेगा जैसे कि मैं यहाँ पे अगर सर्च करता हूँ, इसी वेबसाइट को लेके चलते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने क्या बना रखा है, best mobile phone, best mobile phones, best camera mobile phone, best mobile phone under seven thousand, ten thousand, fifteen thousand, twenty thousand, इस तरीके से इन्होंने कुछ कीवर्ड बना रखे हैं, क्योंकि एक नॉर्मल पर्सन अगर कुछ सर्च करेगा तो वो इस तरीके से ही सर्च करेगा। जैसे मैंने यहाँ पे best mobile phones under fifteen thousand अगर किया है यहाँ पे, तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, सिंपल सा इनका जो मेन था title mobile phones under fifteen thousand या फिर best mobile phone under fifteen thousand यहाँ पे डाल दिया।
उसके स्लग में अपने कीवर्ड को रिपीट कर दिया। दो तीन पैराग्राफ का इन्होंने कुछ कंटेंट डाला है, बस इसके अलावा और कुछ नहीं। उसके बाद उन्होंने जो भी इनकी टॉप फाइव या टॉप सेवन या फिर टॉप टेन प्रोडक्ट्स थे फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर, वो इन्होंने यहाँ पे शो कर दिया। उसके बारे में डिटेल में बता दिया, थोड़ा सा थोड़ा ब्रीफ कर दिया उसके बारे में, उसकी स्पेसिफिकेशंस बता दी, फोटो, प्राइस और कहाँ कहाँ पे बिक रहा है वो दिखा दिया इन्होंने। तो इस तरीके से इन्होंने ये शो करा है, बस यहाँ पे और कुछ भी इन्होंने शो नहीं किया। लास्ट में समरी दे दी है कि इतने मॉडल हैं, उसका प्राइस ये है, उसका कंपनी का नाम ये है, और उससे रिलेटेड अगर आपको कुछ और भी सर्च करो तो कुछ इस तरीके से जो कि राइट साइड में आ रहा था वो अब यहाँ पे फुटर में इन्होंने कर दिया। इस तरीके से ये प्ले कर रहे हैं, आपको भी सेम इसी तरीके से प्ले करना है। तो अब बात यहाँ पे आ जाती है, अगर हमको इस तरह का कुछ बनाना है तो वो कैसे बनता है। जैसे कि यहाँ पे कुछ लोग रिव्यू दिखा रहे हैं, की स्पेसिफिकेशंस दिखा रहे हैं। अगर हम इस वेबसाइट की बात करें तो मतलब कुछ अगर आपको हल्का फुल्का भी ऐसा करना है तो वो कैसे करेंगे। अगर किसी को प्रोज कॉन्स का कुछ सेक्शन बनाना है, उसके बारे में कुछ वर्डिक्ट करना है तो वो कैसे करेंगे आप। तो यहाँ पे मैं आपको अपनी एक वेबसाइट दिखा देता हूँ। जैसे कि मेरी यहाँ पे एक वेबसाइट है web technical tips dot com. मैं भी यहाँ पे प्रोडक्ट के रिव्यू वगैरह करता हूँ, जैसे ब्लॉगिंग करता हूँ तो कुछ होस्टिंग के रिव्यू करता हूँ। तो मैंने भी यहाँ पे एक होस्टिंग के रिव्यू किया था, साइट ग्राउंड का रिव्यू किया था, उसके प्रोडक्ट का नाम, जैसे कि अगर यहाँ पे हम फ़ोन की बात करें तो आपके यहाँ पे फ़ोन का मॉडल आ जाएगा, उसकी जो भी प्राइस है यहाँ पे प्राइस दिखा सकते हो, उसकी इमेज आ सकती है, उसकी आप रेटिंग क्या देते हो अपने अकॉर्डिंग, आपने अपने आर्टिकल में जो भी सब कुछ बताया उसके अकॉर्डिंग आपकी रेटिंग क्या है उस प्रोडक्ट के लिए, टेन में से आप उसको कितनी रेटिंग देते हो। अब जैसे कि यहाँ पे वर्डप्रेस के बारे में <clears throat> एक होस्टिंग है तो उससे रिलेटेड जो जो चीज़ें होती हैं उसको यहाँ पे मैंने कवर किया है। सो, अगर आप दिखाना चाहो यहाँ पे तो आप परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, कैमरा, बैटरी, यहाँ पे वो चीज़ें सर्च डाल के उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप शो कर सकते हो। ऐसे ही प्रोज एंड कॉन्स भी आप डाल सकते हो, अपने अकॉर्डिंग आप शो कर सकते हो। और ग्रैब द डील पे क्लिक करने पे सीधा आपके एफिलिएट लिंक से अमेजन के उस पेज पे बंदा पहुँच जाएगा। इस तरीके से आप भी एक रिव्यू सेक्शन बना सकते हो, उसके बारे में डिटेल में बता सकते हो यहाँ पे, फिर उसके बारे में बताओ। इस तरीके से आप भी बना सकते हो। उसके बाद उस प्रोडक्ट की डिटेल, उसके ब्रीफिंग, उसकी की स्पेसिफिकेशन, उसके टेबल स्ट्रक्चर बना के जितने भी चीज़ें, जैसे कि यहाँ पे अगर हम बात करें सैमसंग ने क्या कर रखा है, जितनी चीज़ें यहाँ पे उन्होंने डिटेल में बता रखी हैं, ये सारी चीज़ें, ये जितनी भी टेक्निकल डिटेल्स हैं, एडिशन, ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, ये जितनी भी टेक्निकल चीज़ें हैं जैसे कि बाकी लोगों ने यहाँ पे शो कर रखा है। आप नीचे यहाँ पे आएंगे, ये सब चीज़ें जैसे इन्होंने बना रखा है, जनरल का बना रखा है, डिस्प्ले का बना रखा है, हार्डवेयर का बना रखा है, कैमरे का बना रखा है, सॉफ्टवेयर का बना रखा है, कनेक्टिविटी का बना रखा है। हर कंपनी ने अपने अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन यहाँ पे सेट कर रखा है। इस तरीके से आप भी टेबल वाइज स्ट्रक्चर बना सकते हो। जैसे कि मैं अगर यहाँ पे आपको कोई टेबल दिखाना चाहूँ तो मैंने भी यहाँ पे टेबल कवर कर रखा है। इस तरीके से आप टेबल भी बना सकते हो अगर आपको बनाना हो तो। किस तरीके से ये सब चीज़ें बनेंगी ये सब कुछ हम जानते हैं अभी एक आर्टिकल के थ्रू। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले मेरी वेबसाइट पे जाते हैं, वहाँ पे एक ब्लॉग लिखते हैं, उस ब्लॉग में ये सब चीज़ें कवर करते हैं। अगर आपको इस प्रोडक्ट का रिव्यू करना है तो आप किस तरीके से कर सकते हो, किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है जब भी आप किसी प्रोडक्ट को रैंक कराने के बारे में सोचते हो। तो सबसे पहले मेरी वेबसाइट पे चलते हैं।
मेरी वेबसाइट ये वाली वेबसाइट है। अब आपको इस तरह का काम करने के लिए दो प्लगइन की ज़रूरत होती है। एक तो आपका Tablepress प्लगइन होता है जिसके थ्रू आप टेबल क्रिएट करते हो, और एक आपका प्लगइन होता है Product Review. ये मैंने अपनी वेबसाइट पे इंस्टॉल कर रखा है, मैं डिस्क्रिप्शन में इनके वो डाल दूंगा जो जिन प्लगइन की मैं बात कर रहा हूँ। एक Tablepress है, एक है प्लगइन आपका Product Review. तो यहाँ पे Product Review की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे कुछ उसकी डिटेल सेटिंग्स होती हैं, अगर आप चेंज करना चाहो कर सकते हो, बाकी बाय डिफ़ॉल्ट ठीक ही रहती है। यहाँ पे आने के बाद आपको एक सिंपल सा आर्टिकल लिखना है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे ऐड न्यू करते हैं और हम इसी को लेके चलते हैं। हम यहाँ पे दो काम कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया आपको एक प्रोडक्ट के तीन वेरिएशन हो सकते हैं। प्रोडक्ट की डिटेल पेज हो गया एक, जहाँ पे आप पूरा रिव्यू करोगे। सेकंड आपका हो सकता है अंडर फिफ्टीन थाउजेंड के अंदर वो फ़ोन आता हो, उसमें आप पाँच छः प्रोडक्ट वहाँ पे शो कर सकते हो, उसके अकॉर्डिंग आप प्ले कर सकते हो। थर्ड हो सकता है उसी से रिलेटेड कोई मॉडल हो तो उससे आप कंपेयर करके भी प्रोडक्ट को शो कर सकते हो। तो एक के आप तीन बना सकते हो बहुत आसानी से, कोई बड़ी बात नहीं है। तो अब हमारे पास तीन तरीके हैं हम किस तरह से काम करना चाहते हैं। या तो हम बहुत सारे मॉडल शो करें, एक ही का डिटेल करें या फिर दो का कंपेयर करें। तो हम यहाँ पे सिंपल सा एक प्रोडक्ट की डिटेल पे जैसे इन्होंने बना रखी है ऐसे ही कुछ बनाने की कोशिश करते हैं। तो उसके लिए हम चलते हैं यहाँ पे सैमसंग वाले पेज पे ही। जैसे इन्होंने सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन लिखा है, तो कोई अगर सर्च करेगा सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन के बारे में तो वो कब करेगा, किस कंडीशन में करेगा? या तो वो उस प्रोडक्ट के लिए इंटरेस्टेड हो, किसी से उसने उसके बारे में सुना हो, या फिर वो उसकी प्राइसिंग के बारे में जानना चाहते हो कि ये पर्टिकुलर मॉडल का प्राइस क्या है। तो यहाँ पे अब आर्टिकल लिखने के लिए आपके पास एक ऑप्शन ये रहता है कि आप पर्टिकुलर उस प्रोडक्ट के बारे में लिखो, या फिर आप इस तरह का कुछ लिखो कि Samsung Galaxy M twenty one price in India. तो सिंपली हम जाते हैं अपने यहाँ पे लिखते हैं Samsung Galaxy M twenty one price in India, ये मैंने सिंपल यहाँ पे लिख दिया। अब मुझे वो अगर आर्टिकल में अपना रिव्यू सेक्शन ऑन करना है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पे लिखा हुआ है is this post a review, मुझे इसको करना है सिंपल यहाँ से ऑन। अब यहाँ पे प्रोडक्ट का मुझे नाम डालना है, जैसे मेरा सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन, ये मैंने यहाँ से कॉपी किया और मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया। अब यहाँ से मैं उसकी इमेज डाल सकता हूँ, चूज़ और अपलोड एन इमेज। प्रोडक्ट की इमेज जो भी रहेगी आप प्रोडक्ट की इमेज यहाँ से चूज़ कर सकते हो। आ, जैसे मैंने लास्ट टाइम यूज़ किया था सैमसंग का ये वाला मेरा फ़ोन था आई थिंक, हाँ यही मेरा फ़ोन है। मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से मेरे प्रोडक्ट की इमेज आ गई। अब यहाँ पे ऑप्शन आता है शो होल इमेज और ओपन एफिलिएट लिंक। जब कोई प्रोडक्ट की इमेज पे क्लिक करेगा तो उसको इमेज दिखनी चाहिए या फिर वो एफिलिएट लिंक ओपन होना चाहिए। ऑब्वियसली बात है, मैं अगर कोई क्लिक करवा के एफिलिएट लिंक से ही उसको ओपन करवाना चाहूँगा। यहाँ पे मैं अपना कोई भी एफिलिएट लिंक डाल सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं इस प्रोडक्ट के लिए मेरा एफिलिएट लिंक यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने टेक्स्ट पे क्लिक किया और मुझे मेरा एफिलिएट लिंक मिल जाएगा और मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे आता है सिंपल, जैसे कि यहाँ पे जो यहाँ पे लिखा रहा है एफिलिएट बटन टेक्स्ट। अब टेक्स्ट पे आप क्या लिखना चाहते हो, buy from Amazon, grab the deal, best deal, ऐसा कुछ भी आप लिख सकते हो। तो यहाँ पे हम बेस्ट डील लिख देते हैं।
बेस्ट डील। अब उसके बाद अनदर बटन, ऐड अनदर, अगर कोई और बटन भी आपको चाहिए तो वो डाल सकते हो। अब इसका जो प्राइसिंग है वो आप डाल सकते हो, जैसे इसका प्राइसिंग फोर्टीन थाउजेंड है, थर्टी नाइन ट्रिपल नाइन है, तो वो मैंने यहाँ पे डाल दिया। यहाँ पे इसका प्राइस डाल दिया आपने। उसके बाद यहाँ पे प्रोडक्ट के कुछ ऑप्शंस आ जाते हैं, जैसे कि उसमें क्या ऑप्शन आप रखना चाहते हो। जैसे कि अगर हम बात करें, यहाँ पे हमने ये देखा था, आ, इस वाले में हमने देखा था यहाँ पे, जैसे कि आ रहा परफॉर्मेंस, डिस्प्ले, कैमरा, बैटरी, इस तरीके से अगर आप कुछ डालना चाहो तो परफॉर्मेंस सेलेक्ट करो यहाँ से आप इसको, यहाँ पे आपने परफॉर्मेंस में डाल दिया। अब परफॉर्मेंस में आप उसको क्या रेटिंग देते हो, एट, नाइन, कुछ भी जो भी आप डालना चाहो वो डाल सकते हो। इसी तरीके से जितनी भी चीज़ें आप ऐड करना चाहो उसको बहुत ईजिली ऐड कर सकते हो। जैसे डिस्प्ले है, कैमरा है, आपने डिस्प्ले कर दिया, कैमरा कर दिया, और उसके बाद बैटरी हो गई, बैटरी को आपने यहाँ पे कॉपी किया, बैटरी डाल दिया। अब अपने अकॉर्डिंग आप जो भी आप रेटिंग देना चाहो उसकी रेटिंग दे सकते हो। यहाँ पे एट डाल दिया, डिस्प्ले का आपने नाइन डाल दिया। तो इस तरीके से आप यहाँ पे प्रोडक्ट के अपने अकॉर्डिंग प्रोडक्ट डाल के उसकी रेटिंग भी यहाँ पे शो कर सकते हो। अब यहाँ पे उसके प्रोज और कॉन्स भी आप डाल सकते हो, जैसे कि यहाँ पे प्रोज कॉन्स भी हमने देखे थे। अब मैं चाहूँ तो यही प्रोज कॉन्स भी मैं इसके यहाँ पे डाल सकता हूँ। जैसे ये इसका प्रो है, मैंने कॉपी किया, यहाँ पे सिंपल मैंने पेस्ट कर दिया। ऐसे ही मैं एक और इसका कुछ डालना चाहता हूँ, ये मैंने कॉपी किया, यहाँ से पेस्ट कर दिया। एक और मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। मैं आपको खाली दिखाने के लिए सब कुछ कर रहा हूँ, आपको ऐसे कॉपी पेस्ट नहीं करना। आपको जब भी कोई काम करोगे तो पूरा डिटेल में उसका अच्छे से खुद ही बनाना है और खुद ही करना है। मैं सिर्फ आपको रेफरेंस के लिए सब चीज़ें करके दिखा रहा हूँ, आपको कॉपी पेस्ट नहीं करना किसी का भी। ठीक है, मैंने तीन यहाँ पे प्रो डाल दिया उसके और तीन ही इसके यहाँ पे कॉन्स डाल दिए। और स्कीमा डिटेल में भी ठीक है, यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट को ऐसे रहने देना, इसको आपको ज़्यादा कुछ छेड़खानी करने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से आप जब भी किसी प्रोडक्ट के रिव्यू का कुछ सेक्शन को करना चाहते हैं तो यहाँ से उसकी सेटिंग्स में जाके सब चीज़ें आप ऐड कर सकते हैं और उसको इस तरह से यहाँ पे शो कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट के बारे में, थोड़ा अगर डालना चाहें तो हम कहाँ से डालेंगे, आपको थोड़ा उसके बारे में स्टडी करना पड़ेगा, आर्टिकल्स रीड करने पड़ेंगे, लोगों ने उसके बारे में क्या क्या डाल रखा है वो सब चीज़ें आपको शो करनी पड़ेंगी। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ एक बारी और यहाँ से हम थोड़ा कुछ कंटेंट यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, इसके कॉपी, और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। ऐसे ही आपको कुछ पैराग्राफ डालने हैं, इमेज डालनी है, वीडियो की गैलरी डालनी है, मतलब कुछ आपको हर चीज़ से प्ले करना है, चाहे वो इमेज हो, वीडियो हो, ग्राफिक्स हो, कंटेंट हो, आपको अपने आर्टिकल को इन सब चीज़ों से अच्छे से भरना है। तो यहाँ पे कुछ इमेजेस और कुछ आप प्रोडक्ट लेके भी प्ले कर सकते हो। अगर हम इनके प्रोडक्ट डिटेल की बात करें तो यहाँ पे Samsung Galaxy M twenty one design के बारे में पहले बताया इन्होंने, उसके बाद उसके स्पेसिफिकेशन एंड सॉफ्टवेयर के बारे में डिटेल में बताया इन्होंने, उसके बाद यहाँ पे उन्होंने उसकी परफॉर्मेंस के बारे में बताया है, उसके बाद कैमरा के बारे में बताया है। आप देख रहे हैं कितनी डिटेल में एक एक चीज़ यहाँ पे बताई गई है।
last में उसका इन्होंने वर्डिक्ट दिया है, उनके अकॉर्डिंग वो क्या है, उसकी फिर वीडियोग्राफी वगैरह सब कुछ, मतलब एक एक चीज़ इन्होंने यहाँ पे डिटेल में मेंशन करी है। आपको भी सेम इसी तरीके से प्ले करना है, इमेजेस भी डालनी है, वीडियो भी डालनी है और इन्फोग्राफिक्स वगैरह सब कुछ अच्छे से आपको प्ले करना है। सो, इस तरीके से आपको अपने कंटेंट, आपकी इमेजेस और आपके जितने भी इन्फोग्राफिक्स या वीडियो है, सारी चीज़ें अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन करनी है।
अब आपको
मैंने आपको बताया था अगर आप किसी चीज़ का रिव्यू कर रहे हो तो इसका मतलब किसी को गाइड कर रहे हो, किसी की हेल्प कर रहे हो, तो हेल्प का मतलब यहाँ पे पूरा डिटेल में जितनी नॉलेज है आपको, चाहे वो इमेज के थ्रू हो, ग्राफिक्स के थ्रू हो, वीडियो के थ्रू हो, कंटेंट के थ्रू हो, एक एक चीज़ मैंने आपको दिखाई कि एक प्रोडक्ट के बारे में अगर हम करते हैं तो कितनी सारी चीज़ें आती हैं और उसके भी कितने टाइप बन जाते हैं। तो इस तरीके से आपको काम करना है। और यहाँ पे हमारे को अगर ऑन पेज एसईओ की बात करें तो ऑन पेज एसईओ का जब हम काम करेंगे तो उस चीज़ का हमको ध्यान ये रखना है कि हमारा जो भी कीवर्ड है, फॉर एग्जांपल अगर हमारा कीवर्ड है Samsung Galaxy M twenty price in India, हमें लॉन्ग टेल कीवर्ड के ऊपर काम करना है, ये एक लॉन्ग टेल कीवर्ड है। या फिर इसी तरीके से हम बात करें best smartphone under fifteen thousand rupees, इस तरीके का अगर हमारा कीवर्ड है तो वो कीवर्ड हमारे यहाँ पे स्लग में भी ज़रूर आना चाहिए, हमारे टाइटल में भी ज़रूर आना चाहिए, हमारे जो भी कंटेंट हम लिख रहे हैं उसके पैराग्राफ के स्टार्टिंग के हंड्रेड वर्ड के अंदर आना बहुत ज़रूरी होता है।
मोबाइल फ़ोन बेस्ट स्मार्ट
साथ ही साथ हमारे जितने भी हम हेडिंग्स यूज़ करेंगे अपने इसके अंदर, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं अगर एक हेडिंग लिखता हूँ Samsung Galaxy M twenty one, तो मुझे यहाँ पे उसको हेडिंग में एस टू लिखना बहुत ज़रूरी है।
यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। अगर मैं
जो भी मेरा कीवर्ड मैं टारगेट कर रहा हूँ मेरी हेडिंग्स के अंदर भी आना चाहिए, मेरे कंटेंट के स्टार्टिंग में आना चाहिए, मेरे टाइटल में आना चाहिए, मेरे स्लग के अंदर आना चाहिए, और जो भी मैं इमेजेस इसमें यूज़ करूँगा उस इमेज के ऑल्ट एट्रीब्यूट में ज़रूर आना चाहिए, कैटेगरी मेरी उससे रिलेटेड होनी चाहिए, और मैं जो टैग्स यूज़ करूँगा तो यहाँ पे टैग्स का ऑप्शन आता है, यहाँ पे मेरे टैग के अंदर भी वो कीवर्ड आने कंपलसरी होते हैं, और मेरी जो फीचर इमेज है या फिर जितनी भी इमेजेस मैं यूज़ करूँगा वो कीवर्ड मेरे उन चीज़ों के अंदर आना बहुत ज़रूरी होता है। इस तरीके से आपको अपना एक आर्टिकल लिखना होता है, एक एसईओ फ्रेंडली आर्टिकल लिखना होता है, और साथ ही साथ आपकी इंटरनल लिंकिंग बहुत ज़रूरी है। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, अगर आप सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन के ऊपर लिखते हैं तो आप, जैसे मैं यहाँ पे अगर आता हूँ और मैं यहाँ पे मेरा कोई आर्टिकल है जैसे कि Samsung M twenty one versus M thirty one, मैंने एक आर्टिकल लिखा हुआ है इसके ऊपर, ठीक है। तो मैं इस आर्टिकल को भी यहाँ पे इस तरीके से लिख के इसको कोट्स कर सकता हूँ, और कोट्स करने के बाद यहाँ पे इसको मैं बोल्ड कर सकता हूँ और मेरा उसका लिंक डाल सकता हूँ उस आर्टिकल का। सो, इसी तरीके से मुझे, जैसे कि मेरा इस पेज के अंदर मैंने यहाँ पे डाला M twenty one versus M thirty one, मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ स्मार्टफोन अंडर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़, तो मेरे दो पेज का लिंक लग गए मेरे इस पेज के साथ।
इस तरीके से तो मैं इसी तरीके
इसी तरीके से मैं अगर मेरे कंपेयर वाले पेज पे जाता हूँ जहाँ पे मैं M twenty one versus M thirty one को कंपेयर कर रहा हूँ, वहाँ पे मेरे इस पोस्ट का लिंक डाल सकता हूँ जहाँ पे मैंने लिखा है Samsung Galaxy M twenty one price in India. तो इसी तरीके से मुझे इंटरनल लिंक के साथ भी काम करना है, कुछ एक्सटर्नल लिंक भी मुझे बनाने हैं। ऑन पेज एसईओ में ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। अगर आपने इन सब चीज़ों को अच्छे से किया और इन कीवर्ड्स का आपने अच्छी अच्छी जगह पे बैकलिंक बनाया एक अच्छी अथॉरिटी वाली वेबसाइट से, तो डेफिनेटली आपकी पोस्ट भी रैंक होगी, आपकी पोस्ट के ऊपर Traffic आएगा, Traffic आएगा और आपने डिटेल में सब कुछ बता रखा है तो यूज़र बाय ज़रूर करेगा और आपकी एफिलिएट के सेल्स बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इस तरीके से एक ऑन पेज एसईओ करके आप अपनी वेबसाइट पर Traffic ला सकते हैं। मगर मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियर बोल देना चाहता हूँ, अगर आप सोचें कि इन वेबसाइट की तरह ही आपके पास भी Traffic आएगा, जैसे कि इनका जितनी भी मैंने वेबसाइट ऊपर खोली सबका मिलियंस में Traffic है, तो ये कोई आज की वेबसाइट नहीं है, ये बहुत पुरानी पुरानी वेबसाइट है, बड़े बड़े ब्रांड हैं, इनकी अथॉरिटी बहुत अच्छी है वेबसाइट की, इसलिए ये कुछ भी लिखते हैं इनका रैंक हो जाता है, टॉप पे दिखता है गूगल के पेज पे। तो आपको भी इस स्टेप इस तरह बनाने के लिए अपने आप को मेहनत करनी पड़ेगी। बिना मेहनत के कुछ भी नहीं होगा। सोचो कि आपने ऑन पेज अच्छा सा कर दिया और आपका आर्टिकल रैंक कर जाएगा तो मुश्किल है, उसके लिए आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, इस तरह की कुछ स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी, बैकलिंक्स बनाने पड़ेंगे ताकि आपकी जो Domain है, जिस भी Domain पे आप काम कर रहे हो उसकी अथॉरिटी बढ़े। जब आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी बढ़ेगी, आप इस टेक्निक से काम करेंगे, धीरे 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 करते करते आपकी भी पोस्ट गूगल में रैंक होंगी, Traffic आएगा, अथॉरिटी बढ़ेगी, आप भी किसी भी कीवर्ड पे काम करोगे तो वो भी गूगल पे दिखना स्टार्ट हो जाएगा। इन लोगों ने भी यही प्रोसेस को अपनाया है, आप भी इसी प्रोसेस को अपना के इस तरीके से काम कर सकते हैं और अपनी एफिलिएट जर्नी को बढ़ा सकते हो, अपनी online earning को बढ़ा सकते हो। यहाँ पे मैं खाली अमेजन की बात कर रहा हूँ, मगर ये अमेजन नहीं, ये सबके लिए एप्लीकेबल होता है। बड़े बड़े एफिलिएट्स के ऊपर आप काम कर सकते हो जहाँ पे आपको बहुत अच्छी अच्छी कमीशंस मिलती हैं। मगर आपको अगर अपनी सेल्स को बढ़ाना है तो ऐसी सेल्स बढ़ाने के लिए आपको पेड प्रमोशन की तरफ भी जाना पड़ता है, जो कि इस चीज़ के लिए तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि इस तरह की अगर आप आर्टिकल लिख रहे हैं तो इसको आप पेड प्रमोशन से रैंक कराएं। वो ऑब्वियसली दूसरी तरह के जो affiliate products होते हैं जिनमें आपको अच्छी खासी सेल मिलती है, उस पर ही आप पेड प्रमोशन करके अच्छी Traffic ला के अपनी सेल्स को बढ़ा सकते हो। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि जो चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा था वो आपको समझ आई होगी कि अपने एफिलिएट लिंक के ऊपर, अपने affiliate product के ऊपर कैसे आप ऑर्गेनिकली Traffic ला सकते हो, या फिर अगर प्रमोशन भी करना है तो उसका प्रमोशन करते वक्त आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट में मुझे जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है। जल्दी मिलता हूँ अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।